What is SIP? SIP एक Systematic Investment Plan है। इस प्लान में इन्वेस्टर एक फिक्स अमाउंट एक फिक्स टाइम पीरियड पर, जैसे मंथली, क्वार्टरली या ईयरली, जो टाइम पीरियड इन्वेस्टर ने खुद फिक्स किया है उस टाइम पर एक अमाउंट जो उसने खुद ही तय किया है वो म्यूचुअल फंड स्कीम में इन्वेस्ट करता है। जैसे हम रिकरिंग डिपॉजिट में करते हैं, जैसे हम आरडी में इन्वेस्ट करते हैं हर मंथ एक फिक्स अमाउंट, वैसे ही SIP में भी करते हैं। जब इन्वेस्टर एक फिक्स अमाउंट एक फिक्स टाइम पीरियड पर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करता है, इसे ही SIP कहते हैं। SIP की शुरुआत हम पाँच सौ रुपये से भी कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं हमारे पास ज़्यादा पैसे हों तभी हम इसमें इन्वेस्ट करें, इसकी शुरुआत कम पैसों में भी हो सकती है। SIP में कंपाउंडिंग बेनिफिट के होने से इन्वेस्टर को उसके इन्वेस्ट किए गए पैसों पर तो रिटर्न मिलता ही है, साथ ही उसके पहले के रिटर्न पर भी रिटर्न मिलता है। SIP में इन्वेस्ट करना एक बेटर ऑप्शन है इन्वेस्टर के लिए और ये काफ़ी हद तक इन्वेस्टर को जोखिमों से भी बचाता है। What is STP? STP एक Systematic Transfer Plan है। इस प्लान में इन्वेस्टर अपने लमसम अमाउंट को एक स्कीम से दूसरे स्कीम में ट्रांसफ़र कर सकता है। जैसे इन्वेस्टर के पास एक लमसम अमाउंट है, बहुत मतलब बहुत सारा पैसा है, और वो इन सारे पैसों को डायरेक्ट Share market में नहीं लगाना चाहता, वो Share market के रिस्क से बचना चाहता है, तो वो क्या करेगा, म्यूचुअल फंड की स्कीम में डेप्ट इंस्ट्रूमेंट में वो इन्वेस्ट कर देगा अपने सारे पैसों को, और इन सारे पैसों में से थोड़ा-थोड़ा पैसा है जो इसी म्यूचुअल फंड के इक्विटी फंड में ट्रांसफ़र करेगा, जो उसने फिक्स किया है, एक फिक्स अमाउंट एक फिक्स टाइम पीरियड पे इसमें ट्रांसफ़र होते रहेंगे। इससे इन्वेस्टर को तो ये फ़ायदा होगा कि उसके जो इकट्ठा जो पैसा है उसका वो भी सेव रहेगा और साथ ही इक्विटी फंड में इन्वेस्ट किया गया पैसों पर उसे इक्विटी का रिटर्न भी मिलता रहेगा। इसे ही हम Systematic Transfer Plan कहते हैं। और इस प्लान में इन्वेस्टर जब चाहे अपने इक्विटी में इन्वेस्ट किए गए पैसों को डेप्ट में इन्वेस्ट करवा सकता है। Systematic withdrawal plan. Systematic withdrawal plan में इन्वेस्टर अपने इन्वेस्टमेंट किए गए पैसों को म्यूचुअल फंड स्कीम से रिडीम करता है।
यानी उसने जो पैसे इन्वेस्ट किए हैं म्यूचुअल फंड में, उनको इंस्टॉलमेंट में रिडीम करता है इन्वेस्टर। इसमें धीरे धीरे पैसे इन्वेस्टर के सेविंग अकाउंट में ट्रांसफ़र होते रहते हैं। ये SIP का जो है उल्टा होता है। इसमें क्या हो रहा था, इसमें इन्वेस्टर अपने पैसे सेविंग अकाउंट से म्यूचुअल फंड स्कीम में ट्रांसफ़र कर रहा था और इसमें इन्वेस्टर म्यूचुअल फंड स्कीम से सेविंग अकाउंट में अपने पैसे ट्रांसफ़र कर रहा है। ये प्लान रिटायरमेंट पर्सन के लिए बेटर साबित होता है, क्योंकि ये खुद के द्वारा तैयार किया गया हुआ एक पेंशन प्लान है। या फिर वो पर्सन जिसके पास कमाई का दूसरा जरिया ना हो तो वो इस प्लान को ले सकता है। इस प्लान में पैसों को इंस्टॉलमेंट में पेमेंट किया जाता है, मतलब जो थोड़े थोड़े पैसे इन्वेस्टर के सेविंग अकाउंट में ट्रांसफ़र होते रहते हैं, म्यूचुअल फंड स्कीम से उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र होंगे। इन्वेस्टर चाहे तो अपने इन्वेस्ट किए गए पैसों को ना लेके उस पर जो रिटर्न मिल रहा है उसको अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करवा सकता है। ये इन्वेस्टर के ऊपर डिपेंड करता है। एग्जाम्पल, जैसे SIP में हम अपने बैंक अकाउंट से एक फिक्स अमाउंट एक फिक्स टाइम पीरियड पर म्यूचुअल फंड स्कीम में ट्रांसफ़र करते हैं और STP में क्या करते हैं, एक स्कीम से दूसरे स्कीम में पैसों को ट्रांसफ़र करते रहते हैं। हम एक बार इकट्ठा अपना पैसा जो है म्यूचुअल फंड के डेप्ट इंस्ट्रूमेंट में इन्वेस्ट कर देते हैं और फिर इस स्कीम से इसी म्यूचुअल फंड की दूसरी स्कीम में इक्विटी में इन्वेस्ट करते रहते हैं थोड़ा-थोड़ा पैसा, ताकि हम मार्केट के रिस्क से बच सकें। और SWP में क्या होता है, इसमें म्यूचुअल फंड में जो इन्वेस्ट किया गया इन्वेस्टर का पैसा है, इसको हम वापस इन्वेस्टर जो है रिडीम करता है, इसको वापस ट्रांसफ़र होता है सेविंग अकाउंट में इन्वेस्टर के, म्यूचुअल फंड स्कीम से उसके सेविंग अकाउंट में ट्रांसफ़र होता रहता है। Thank you for watching the video.